Assalamualaikum students, आज हम first chapter की exercise 1.2 करेंगे, code हमारे पास 1.2 है, operation on set यह हमारे पास chapter का topic है, उसमे exercise 1.2 में हम union of sets and intersection of sets का करेंगे, सबसे पहले हमारे पास इनके लिए union और intersection के लिए two sets होने चाहिए, यहाँ पर example है, if A हमारे पास यह वाला set हो, 1 to 10, numbers, जबके B हमारे पास 1 से 4 तक numbers का set हो, then find A union B, तो हमने क्या करना है, A union B find करना है, union में हम सारी चीज़े लिखते हैं, A set वाली B और B set वाली और जो same होती है, उसको एक दफ़ा लिखते हैं, देखें, A union B हमने निकाल ला है, A place पर A का set आजाएगा, union place पर union ही आजाएगा, B place पर B का set आजाएगा, अब इसको union निकाल ला है, तो इसके भी सारे elements और इसके भी सारे elements एक set में लिख देंगे, यहाँ पर हमारे पास 1 से start हो रहा है, और 10 तक जा रहा है, मुसल सल नमबर जा रहे हैं, और यहाँ पर हमारे पास 1, 2, 3 and 4 numbers हैं, जी, तो इसमें जब हम union लेंगे, इसके भी 4 इसमें आगए, और यहाँ से 1 से 10 तक भी इसमें आगए, यह इसका union है, दोनों को अकठा करके लिखे देना, और जो चीज रिपीट होती है, जैसे के हमारे पास यहाँ पर 1 है, और यहाँ पर भी 1 है, तो हमने इसको 1 टाइम लिखना है, एक दफा लिखना है, यहाँ पर भी 2 है, यहाँ पर भी 2 है, तो इसको हमने एक दफा लिखना है, इसी तरह यह 10 तक आ जाएगा, intersection of sets, intersection of sets, उसमें हमारे पास यह होता है, हम सिर्फ दोनों sets के common sets लेते हैं, जो दोनों में common हों, example है, A हमारे पास यह है, यही set लिया है, B हमारे पास यह, then find A intersection B, A intersection, union को U से जाहिर करते हैं, और intersection को इस symbol से जाहिर करते हैं, A intersection B is equal to, A place पे A set आ जाएगा, B place पे B के set आ जाएगा, G, तो अब इसमें, जो common elements है, common members है, common numbers है, वो हमने लिख रहे हैं, A intersection B वैसे ही, इसमें 1 और 1, दोनों common हैं, 1 लिख दिया, 2 और 2 दोनों एक जैसे हैं, तो लिख दिया, 3, 3, 3 लिख दिया, उसके बाद 4, अब सलसल जा रहे हैं, नमबर 10 तक, तो इसमें 4 भी आएगा, 4 लिख दिया, अब उसके बाद, हमारे पास यहाँ पर तो 10 तक number है, लेकिन यहाँ पर आगे नहीं है, तो फिर हमारे पास जो common number है, वो हमारे पास 1 से 4 तक है, यह example सी, अब exercise 1.2 पर question number 1.2 यह आप पूरी exercise खुद करेंगे,